Hello friends, welcome to my channel Examtayari. हम लोग हिंदी के सिलेबस का टॉपिक सेवन पढ़ रहे थे, जिसमें मैंने दो वीडियो बना दिए हैं, उसका ये थर्ड पार्ट है। इसमें हम आकलन पढ़ेंगे कि आकलन क्या होता है और आकलन कितने प्रकार के होते हैं, क्योंकि आकलन जो है वो मूल्यांकन का ही हिस्सा है। हम मूल्यांकन के करते समय जो प्रक्रिया हम साल में करते हैं उसमें हम आकलन करते हैं, बच्चों का मापन करते हैं, तो आकलन मापन जो है वो दोनों ही मूल्यांकन के अंतर्गत आते हैं। तो समझते हैं कि आकलन क्या है। आकलन एक व्यक्तिगत रूप से छात्र की कमजोरियों और क्षमताओं को ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ताकि छात्र को शिक्षक विशेष रूप से शैक्षिक पुष्टि यानी कि एजुकेशनल सपोर्ट प्रदान कर सके। तो आकलन क्या है? आकलन व्यक्तिगत रूप से छात्र की कमजोरी यानी कि इंडिविजुअली हम हर एक छात्र जो है उसकी कमजोरी का पता लगा सके, इसके लिए किया जा सक किया जाता है। साथ साथ उसकी क्षमताओं का भी पता लगा सके, यानी कि वो कितना स्ट्रांग है, किस सब्जेक्ट में, किस टॉपिक में कितना अच्छा है। तो हमें आकलन के द्वारा कमज़ोरी और उसकी क्षमता दोनों का का ज्ञान हो जाता है और फिर उसके हिसाब से एक शिक्षक जो है वो बच्चे को शैक्षिक पुष्टि यानी कि एजुकेशनल सपोर्ट दे सकता है और उसकी कमियों को दूर कर सकता है और उसकी जो क्षमताएँ उनको बढ़ावा दे सकता है। आकलन जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, रचनात्मक आकलन और योगात्मक आकलन। रचनात्मक आकलन को निर्माणात्मक आकलन भी कहा जाता है, क्योंकि रचना करना या निर्माण करना सेम थिंग है, ठीक है। इंग्लिश में इसे फॉर्मेटिव असेसमेंट कहा जाता है। योगात्मक आकलन को संकला संकलनात्मक आकलन भी कहा जाता है, क्योंकि योग या संकलना दोनों चीज़ों का मतलब सेम है, समअप करना यानी जोड़ना, तो इसे इंग्लिश में सम्मेटिव असेसमेंट कहते हैं। अब दोनों को देखते हैं कि क्या है ये। फर्स्ट है निर्माणात्मक या रचनात्मक आकलन, फॉर्मेटिव असेसमेंट। देखिए इसका नाम जो है उससे ही आपको समझ में आना है। आप किसी भी टर्म को कोशिश कीजिए कि उसकी डेफिनेशन को आप उसके नाम से ही याद करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो उनका अर्थ होता है उनका नाम उस हिसाब से ही रखा जाता है। तो रचनात्मक आकलन, इसमें क्या करते हैं हम इस चीज़ का आकलन करते हैं कि बच्चे की कितनी रचना हुई है, कितना बच्चे ने सीखा है, बच्चे का कितना निर्माण हुआ है। तो इसके द्वारा क्या है, हमें बच्चे के निर्माण करने में, रचना करने में, यानी उसको उसके अंदर चीज़ों को लाने में और सिखाने में हेल्प में मिलती है। आइए समझते हैं कैसे बच्चे की रचना करने में ये हेल्प करता है। रचनात्मक आकलन शिक्षकों को छात्र समझ, सीखने की ज़रूरतों और पाठ्य इकाई या पाठ्यक्रम के दौरान अकादमिक प्रगति के मूल्यांकन के लिए किया जाता है। तो रचनात्मक आकलन किस लिए किया जाता है कि बच्चे को हम समझ सकें, बच्चा कितना सीख रहा है, बच्चे के सीखने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है, कौन सा मेथड हमें करना चाहिए, और जो भी हमने पाठ या यूनिट या पाठ्यक्रम पढ़ाया है उसमें बच्चे की क्या प्रगति है, बच्चे ने कितना सीखा है।
रचनात्मक आकलन में अध्यापक पाठ को पढ़ाते समय यह जांच करता है कि बच्चे ने ज्ञान को कितना ग्रहण किया है, ठीक है, उसके हिसाब से ग्रहण किया यानी कितना उसकी रचना हुई है। तो हम ये चेक करते हैं। अगर बच्चे हमें देखेंगे कि बच्चे को ये चीज़ समझ में नहीं आई है तो हम क्या करेंगे, फिर अपने में अपनी जो हमारी शिक्षण प्रणाली है उसमें चेंज करेंगे, हम अपने मेथड को चेंज चेंज करके दूसरे मेथड से पढ़ाएंगे ताकि बच्चे को समझ में आ जाए। रचनात्मक आकलन विद्यार्थी को यह जानने का अवसर प्रदान करता है कि उसे कहाँ सुधार की आवश्यकता है। साथ साथ रचनात्मक आकलन जो होता है वो बच्चे को भी हेल्प करता है, एक स्टूडेंट को भी हेल्प करता है। ये पता उसे लग जाता है कि अच्छा ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आई है और या फिर आ, मैंने जो इसे इस कॉन्सेप्ट को गलत तरीके से समझा है तो मुझे इसमें सुधार करना है, और अगर नहीं आया तो टीचर से और पूछना है, तो उसका खुद का सेल्फ असेसमेंट भी हो जाता है, यानी कि स्वयं का आकलन भी वो कर लेता है इसके द्वारा। रचनात्मक आकलन में छात्र और शिक्षक दोनों के लिए गुणात्मक प्रतिक्रिया शामिल है, यानी दोनों का के लिए ही ये इम्पॉर्टेंट है। दोनों के आ, को पता चल जाता है अपने बारे में कि मैंने एक टीचर को कि मैंने कितना अच्छे से सिखाया, एक छात्र को मैंने कितना सीखा है। रचनात्मक आकलन शिक्षकों को उन अवधारणाओं की पहचान करने में सहायता करता है जिन्हें समझ में छात्रों को कठिनाई हो रही है। साथ में टीचर को पता चल जाता है कि अच्छा ये कॉन्सेप्ट बच्चे को नहीं समझ में आया, यहाँ पे बच्चे को प्रॉब्लम आ रही है, इसको कठिन लग रहा है, तो मैं इसको दोबारा से समझाऊँ या किसी और मेथड से पढ़ाऊँ, ये चीज़ टीचर को पता चल जाती है। रचनात्मक आकलन पाठ के बीच बीच में किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, पाठ के बीच बीच में किया जाता है। जैसे कि हम लोगों ने एक पाठ पढ़ाया, उसका कुछ कॉन्सेप्ट पढ़ाया, फिर हमने क्वेश्चन पुटअप कर दिए बच्चों से, या हमने एक वीक के बाद कोई टेस्ट कंडक्ट कर दिया, तो ये सब क्या हो गया, रचनात्मक आकलन, या कोई असाइनमेंट प्रोजेक्ट दे दिया उससे रिलेटेड, तो ये किस क्या हो गया, रचनात्मक आकलन हो गया। यूनिट टेस्ट भी रचनात्मक आकलन में ही आते हैं। फिर है उद्देश्य, इसके द्वारा शिक्षक अपनी शिक्षण प्रक्रिया में सुधार करके छात्रों के सीखने में सुधार करके सीखने की क्षमता में वृद्धि कर सकता है। तो रचनात्मक आकलन का मेन उद्देश्य क्या है कि हम बच्चे की रचना कर सकें, क्योंकि जो रचनात्मक आकलन है इसको अधिगम के लिए आकलन यानी असेसमेंट फॉर लर्निंग भी कहा जाता है। इंग्लिश से आप याद रखते हैं फॉर से फॉर्मेटिव असेसमेंट, तो इसे अधिगम के लिए आकलन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें हम अधिगम के लिए आकलन करते हैं कि हम जो सिखा रहे हैं, जो अधिगम करा रहे हैं, उसकी प्रोसेस हमारी सही चल रही है कि नहीं, बच्चा सही से सीख रहा है कि नहीं, और बच्चे को भी समझ में आता है कि हाँ मैं मैंने ये सारी चीज़ें सही से सीखी हैं कि नहीं, जो मैं अधिगम कर रहा हूँ वो उसे मैं कितना प्राप्त कर रहा हूँ, सही तरीके से प्राप्त कर रहा हूँ कि नहीं। तो इसलिए इसको अधिगम के लिए आकलन भी कहा जाता है। इसे आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
रचनात्मक आकलन के अगर हम टूल्स की बात करें, यानी किन उपकरणों के द्वारा हम रचनात्मक आकलन को करते हैं, तो जैसे हम ओरल प्रश्नोत्तर, मौखिक प्रश्नोत्तर पूछ सकते हैं, हम बच्चे के लिए वाद विवाद करा सकते हैं, छोटे मोटे टेस्ट करा सकते हैं, प्रोजेक्ट रख सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो हैं वो रचनात्मक आकलन के अंदर आती है, यानी कि छोटे जो छोटे समय में, थोड़े से समय बाद जो हम टेस्ट लेते हैं वो बच्चे के रचनात्मक आकलन के लिए किया जाता है। कुछ भी हो सकता है, असाइनमेंट हो सकता है, डिबेट हो सकता है, यूनिट टेस्ट हो सकते हैं और प्रोजेक्ट हो सकते हैं, या फिर हम ओरली क्वेश्चन पूछ लें, ऐसा रिटन टेस्ट ले लें छोटा सा एक एक वीक के बाद। तो ये सारे गृह कार्य हो गए, हमारे कक्षा के कार्य हो गए, ये सब क्या हो गया, ये सब हमारा रचनात्मक आकलन में आता है। दूसरा है योगात्मक आकलन, संकलनात्मक आकलन भी इसे कहा जाता है, इंग्लिश में सम्मेटिव असेसमेंट। देखिए इसका नाम है योगात्मक आकलन, यानी योग, हम इसको, इनका जो मेन पॉइंट है योगात्मक आकलन का वो ये है कि ये थोड़े ज़्यादा समय के बाद किए जाते हैं और इसमें उतना टाइम पीरियड में जो हमने सिखाया उस सबको योग करके पूछा जाता है, उन सारी चीज़ों के योग का आकलन किया जाता है। यानी छः महीने तक जो हमने पढ़ाया बच्चों को, तो उन सारी चीज़ों को हम योग करके बच्चे का आकलन करेंगे। वो उस टेस्ट में हम छः महीने जो पढ़ाया सब चीज़ों को चेक करेंगे, जो भी सिखाया है। योगात्मक आकलन एक निश्चित अवधि के पश्चात विद्यार्थी की ओवरऑल परफॉर्मेंस निर्धारण के लिए किया जाता है। तो क्या है, ये एक निश्चित अवधि के बाद किया जाता है। जैसे फॉर्मेटिव असेसमेंट हो गया, यानी रचनात्मक हम कभी भी कर सकते हैं। मेरा मानना है टीचर का, आज मैंने एक टॉपिक पढ़ाया, मैं अभी क्वेश्चन कर लूँ, तो वो फॉर्मेटिव असेसमेंट में ही आएगा। लेकिन जो योगात्मक आकलन होते हैं वो एक निश्चित अवधि के बाद में किए जाते हैं, जैसे छः महीने के बाद। जैसे जो आपके हाफ ईयरली एग्जाम या एनुअल एग्जाम या सेमेस्टर एग्जाम होते हैं, वो सब योगात्मक आकलन में आते हैं। और मोस्टली ये क्या होते हैं, ये रिटर्न फॉर्म में होते हैं, यानी हम टेस्ट के थ्रू ही इनको लेते हैं, किसी प्रोजेक्ट या असाइनमेंट के द्वारा नहीं किए जाते हैं। ये बच्चे की ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखने के लिए कि अब तक की जो परफॉर्मेंस है कैसी रही है उसकी, उसको चेक करने के लिए किया जाता है। योगात्मक आकलन में छात्रों को ग्रेड या मार्क्स प्राप्त होते हैं जो उनके प्रदर्शन के स्तर को इंगित करते हैं। योगात्मक आकलन में हम बच्चे को या तो ग्रेड देंगे या मार्क्स देंगे, जिससे उनको पता चलेगा वो कौन से स्तर पर है, यानी कि वो फर्स्ट उनकी रैंक है, सेकेंड है, थर्ड है, कौन से लेवल है उनका, कैसे हैं वो, एवरेज है कि कैसा है, ये सारी चीज़ें उनको पता चलता है। योगात्मक आकलन द्वारा यह जाना जा सकता है कि हम अपने उद्देश्य की पूर्ति में कितने सफल रहे। और एक टीचर के लिए क्या है, टीचर को पता चल जाएगा कि मैंने आ, मेरा जो उद्देश्य था इस चैप्टर को या इस सब्जेक्ट को पढ़ाने का, उसमें मैं कितना सफल रहा हूँ, यानी मैंने कितना सिखा पाया बच्चों को, तो टीचर का भी आकलन हो जाता है। योगात्मक आकलन को अधिगम का आकलन कहा जाता है, लर्निंग ऑफ।
सॉरी असेसमेंट ऑफ लर्निंग कहा जाता है, क्योंकि इसमें हम जो भी हमने सिखाया है उसका हम आकलन करते हैं कि बच्चे ने कितना सीखा है। जैसे कि हमारा जो रचनात्मक आकलन में हम उसमें ये कर रहे थे कि हम जो सिखा रहे हैं वो प्रोसेस सही चल रही है कि नहीं, और इसमें हम देखते हैं कि बच्चे ने कितना सीखा है, जो सीखा है वो मतलब कितना सीखा है उस चीज़ को चेक किया जाता है। तो आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए, दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि रचनात्मक आकलन को अधिगम के लिए आकलन कहा जाता है और योगात्मक आकलन को अधिगम का आकलन कहा जाता है। अब योगात्मक आकलन के अगर हम उपकरण की बात करें, यानी योगात्मक आकलन करते समय हम बच्चों का जो है वो किस तरह से करते हैं, तो जैसे कि हम अर्धवार्षिक परीक्षा लेते हैं या फिर सेमेस्टर एग्ज़ाम लेते हैं, एनुअल एग्ज़ाम हो गई, ये सारे योगात्मक आकलन के अंदर आते हैं। तो ये था हमारा योगात्मक और रचनात्मक आकलन।